नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं उन सब स्क्रिप्ट्स की जो अभी आपके सामने राइट हैंड साइड पर मेंशन है। इन सब में हम सबसे पहले बात करेंगे B T C U S D T bitcoin की, उसके बाद हम बात करेंगे crude oil, copper, Nifty, zinc, silver, natural gas और सबसे एंड में हम बात करेंगे गोल्ड यूएसडी की। एक बार ये सीक्वेंस चेंज कर दें, ये नीचे था, हाँ ठीक है, ठीक है। तो इन सब स्क्रिप्ट्स की हम बात करेंगे। तो हमेशा की तरह शुरुआत करते हैं हम B T C U S D T bitcoin से। थोड़ा सा जल्दी कवर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो को। बी टी सी में हम जो ट्रेंड देख रहे हैं प्राइसेस में, इसमें एक लेवल को हमने कल डिस्कस करा था 28,950 के, जिसके बाद मार्केट में एक करेक्शन रह सकती है। मार्केट आया इसके थोड़ा सा नीचे, लगभग 200-250 पॉइंट की मार्केट ने गिरावट दिखाने के बाद एक रिकवर, रिकवरी दिखाने की कोशिश करी और यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये रही कि उस रिकवरी में मार्केट ने अपनी इंट्राडे स्ट्रेंथ को फिर से गेन कर लिया। और अभी तक हम जहाँ पर प्राइसेस देख रहे हैं वो काफ़ी स्ट्रांगली अपने आप को इस रेंज के डिप लेने के बाद वापस से इस रेंज के ऊपर ब्रेक करने के बाद यहीं पर होल्ड करते हुए नज़र आ रहे हैं। आप अगर मार्केट के सेंटिमेंट्स पे जाएंगे तो मार्केट में कुछ इस तरीके का एक सेंटिमेंट नज़र आएगा कि मार्केट ने डिप लिया पर बहुत ज़्यादा टाइम के लिए मार्केट सस्टेन नहीं कर पाया। हालांकि करेक्शन देखी गई थी 28,950 के ब्रेक करने के बाद, पर एक सपोर्ट था जो मार्केट को थोड़ी सी हेल्प दे गया, वो कैंडल स्टिक पैटर्न की वजह से था। यहाँ पर अगर हम देखें मार्केट ने कल ये वाला डिप लिया था और जो सपोर्ट था वो ये वाला था, इस लाइन को मार्केट जो है वो ब्रेक नहीं कर पाया। ठीक है, अभी जिस तरीके का एक मोमेंटम बना हुआ है बीटीसी में वो कुछ इस तरीके का है कि प्राइसेस अपने आप को ऊपर की तरफ कंटिन्यू करते हुए नज़र आ सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मार्केट जो है वो नीचे की साइड पे नज़र अभी के लिए नहीं आ रहा है और वो कब नज़र आ सकता है कब नहीं, उसके लिए हम लेवल्स की बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट लेवल अभी भी वही रहेगा। सबसे पहली चीज़ ये कि मार्केट में इंट्राडे में स्ट्रेंथ है तो शॉर्ट सेलिंग अवॉइड करें। दूसरी चीज़ कि मार्केट में जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल है, नेक्स्ट क्या वो है ही सबसे इंपॉर्टेंट अभी के लिए, वो है 29,775। वो प्राइस ब्रेक होते ही बीटीसी में एक रिवर्सल लेवल ब्रेक होगा और प्राइस जो है वो अपने आप को ऊपर की तरफ कंटिन्यू करते हुए नजर आ सकते हैं। जहां पर मार्केट की अगर किसी वजह से मार्केट में थोड़ी सी इंट्राडे में करेक्शन देखी जाती है तो 29,000 के आसपास एक बाइंग जोन यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो देखते हैं मार्केट करेक्ट होगा नहीं होगा इतना, या यहीं से कंटिन्यू करता रहेगा, वो सारी चीज़ें देखते हैं। एक इंट्राडे का सपोर्ट लेवल है 29,050 यहाँ पर, इसके ब्रेक करते ही मार्केट में एक बाइंग जोन आ रहा है 29,000 के पास।
इसमें एक चीज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है कि मार्केट में आ, इसका जो स्टॉप लॉस हम हम मेंटेन करेंगे वो रहेगा twenty eight thousand seven hundred यहाँ पर, ठीक है। एक्चुअली सेवन हंड्रेड फिफ्टी है यहाँ पर, ये हमारे लिए स्टॉप लॉस बना रहेगा। तो आप उनतीस हज़ार पे लेके उनतीस अट्ठाईस सात सौ पचास का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलें। और पूरा का पूरा व्यू जो है वो अभी थोड़ा सा इंट्राडे में तो अपसाइड का थोड़ा बना ही हुआ है, बाकी पोजिशनली भी अपसाइड का बन सकता है। डिपेंड करेगा कि सत्ताईस सात सौ सतहत्तर ब्रेक होता, वो उनतीस सात सौ सतहत्तर ब्रेक होता है या नहीं होता। Next crude oil. Crude oil में कल हमने कुछ डिस्कस किया था कि प्राइसेस अपने आप को जिस तरीके से यहाँ पर कंटिन्यू कर रहे हैं। सबसे पहली चीज़ यही थी कि मार्केट में यहाँ पर कहीं पर कोई बाइंग का लेवल बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा था। मार्केट में एक निगेटिव ओपनिंग रही और प्राइसेस अपने आप को नीचे लाए। पूरे दिन मार्केट ने अपने आप को निगेटिव जोन में होल्ड करके रखा। कहीं एक थोड़ी सी देर के लिए भी मार्केट ने अपने आप को पॉजिटिव एरिया में लाने की कोशिश नहीं की। अभी भी अगर हम देखें तो मार्केट एक कंसोलिडेशन दिखा रहा है, बहुत स्ट्रांगली ना ये ऊपर जा रहा है ना नीचे आ रहा है। इस रेंज को मार्केट ने अभी होल्ड किया हुआ है। प्राइसेस अगर नीचे जाते हैं, जैसे अभी 6790 के आसपास मार्केट है, यहाँ से मार्केट नीचे आता है तो एक प्राइस रेंज है 6720 से 25 के बीच में। यहाँ पर ये मार्केट में बाइंग जोन के तरीके से काम कर रही है ये रेंज। इसका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 6690 यहाँ पर। इसके नीचे अगर मार्केट आता है तो मार्केट से एग्जिट कर जाना चाहिए, अदरवाइज़ यहाँ पर हम अपनी पोजीशन को होल्ड करके कंटिन्यू करने की कोशिश कर सकते हैं। फिर भी अभी के लिए क्रूड ऑयल में मेरा स्ट्रॉन्ग व्यू किसी भी डायरेक्शन का बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ इतना है कि मार्केट अगर नीचे आता है तो इंट्राडे में अगर कुछ कोशिश कर सकते हैं तो यहाँ पर एक ट्राई लिया जा सकता है 6720 से 25 के बीच में, ठीक है। ऊपर में अगर हम बात करें तो मार्केट में एक रेजिस्टेंस लेवल जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है वो यहाँ पर है 6860 का। 6860 का लेवल ब्रेक करने के बाद ही मार्केट में एक तेज़ी की हम एक्सपेक्टेशन कर पाएंगे और फिर प्राइसेस जो है वो अपने आप को ऊपर ले जाते हुए नज़र आ सकते हैं। ये इंट्राडे में एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है ये प्राइस, तो देखते हैं अभी मार्केट कैसा रहेगा। और एक और चीज़ है, इससे पहले एक प्राइस है 6830 का, ये मार्केट में इंट्राडे का एक सेलिंग जोन बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से अगर प्राइसेस यहाँ पर आते हैं छः आठ सौ तीस पे, यहाँ सेलिंग की जा सकती है और उसका स्टॉप लॉस छः आठ आठ सौ साठ का मेंटेन करना चाहिए, ठीक है। अभी के लिए बहुत स्ट्रांग व्यू किसी भी डायरेक्शन का नहीं है, बाकी देखते हैं मार्केट कहाँ किस डायरेक्शन में जाएगा। जो बाइंग सेलिंग के लेवल्स हैं वो हमने डिस्कस कर लिए, और जो इम्पोर्टेंट लेवल है, जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है वो रहेगा 6480 का। यहाँ पर ये मार्केट में रिवर्सल का लेवल है, ये ब्रेक होते ही क्रूड ऑयल के प्राइसेस में काफ़ी अच्छी करेक्शन फिर हम एक्सपेक्ट करने लगेंगे, ठीक है। नेक्स्ट कॉपर, कॉपर में अगर हम देखें तो मार्केट में जिस तरीके का एक ट्रेंड नज़र आ रहा है, एक रेंज मार्केट ने होल्ड की हुई है और इसमें कल हम जिस लेवल की बात कर रहे थे, जो रेजिस्टेंस का लेवल है वो मार्केट ने अभी भी होल्ड करके रखा। 742 नियरेस्ट लेवल था, उसके बाद जो प्राइस था वो 747 था। मार्केट ने 742 के लेवल पे एक रेजिस्टेंस अपना मेंटेन करके रखा, ठीक है। इसके ऊपर ज़रा सी भी देर मार्केट जो है अपने आप को सस्टेन करने में अपना फेलियर शो कर रहा था। अभी के लिए प्राइसेस जहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं, ये प्राइस आ, मतलब बाइंग या सेलिंग को नहीं, हमें इस तरीके से देखना चाहिए कि मार्केट में हम यहाँ पर कोई भी अगर बाइंग करते हैं तो हमारे लिए स्टॉप लॉस में कोई चेंज नहीं है, वो वही रहेगा 731। चाहे यहाँ पर बाइंग करें या इससे एक और थोड़ा सा डिप लगने के बाद जो अभी के लिए जो प्राइस निकल के आ रहा है वैसे वो 735 का है यहाँ पर, मतलब मार्केट एक थोड़ा सा डिप लेगा, 735 पे आता है, यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं, पर उसका स्टॉप लॉस फिर वही है, वो मेंटेन करके रखना चाहिए 731। उसके नीचे अगर मार्केट अपने आप को कुछ देर सस्टेन करने की कोशिश करता है तो एग्जिट कर जाएं, अदरवाइज अपनी पोजीशन को होल्ड करके रख सकते हैं। ऊपर में रेजिस्टेंस जो हम देख रहे हैं 742 का, इसके ऊपर मार्केट थोड़ी देर सस्टेन करता है तो एक्सपेक्टेशन ये रहेगी कि मार्केट अपने 747 के एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल को भी टेस्ट करके ब्रेक करने की कोशिश कर सकता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नीचे में 731, फिर 742 और फिर 747, ये तीन लेवल है जो मार्केट में स्ट्रांगली एक्टिव हैं, अभी भी एक्टिव है, ठीक है। नेक्स्ट nifty, nifty में अगर हम बात करें, प्राइसेस एक करेक्शन दिखा रहे थे, एक अपने बिल्कुल एग्जैक्ट लेवल को टच करके जो सपोर्ट का काम कर रहा था, मार्केट ने यहाँ से एक टर्न लेना शुरू किया, प्राइसेस ऊपर आए और ऊपर में कल हम एक रेंज को डिस्कस कर रहे थे 670 से 690 के बीच में, ये एक रेंज थी जो मार्केट में सेलिंग जोन के तरीके से एक्टिव है। प्राइसेस इसके ऊपर आते हैं या नहीं आते ये इतना मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि यहाँ पर कहीं पर भी अभी कोई बाइंग जोन नहीं है। मार्केट में अगर कुछ ज़्यादा ही स्ट्रेंथ आएगी तो ही प्राइसेस ऊपर की तरफ मूव कर पाएंगे, अदरवाइज़ यहाँ आ, कोई बाइंग जोन नहीं है। प्राइसेस में एक ही चीज़ हमें कंसिडर करनी है कि अगर उन्नीस हज़ार सात सौ सतहत्तर नाइनटीन ट्रिपल सेवन के प्राइस लेवल को अगर निफ्टी ब्रेक कर देता है तो इसमें एक अच्छी स्ट्रेंथ की हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं और प्राइसेस ऊपर जाते हुए नजर आएंगे। प्राइसेस अगर नीचे जाते हैं तो एक प्राइस है 19,590 यहाँ पर, ये मार्केट में इंट्राडे बाइंग जोन के तरीके से काम करेगा। इसके ब्रेक करने के बाद जो इसका स्टॉप लॉस हमें मेंटेन करना चाहिए वो रहेगा 19,530 का यहाँ पर, ठीक है। इसके भी बाद जो प्राइस है वो रहेगा 19,390, ये रिवर्सल लेवल है और ये अब अगर ब्रेक होता है तो मार्केट में एग्जिट कर जाना चाहिए और अपनी फिर हो ये भी हो सकता है कि शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन को थोड़ा सा एक्टिव करने की हम कोशिश करें। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो निफ्टी में इंपॉर्टेंट है। फिलहाल देखते हैं मार्केट आगे कहाँ पर अपने आप को कंटिन्यू करते हैं। तो आ, बाइंग को थोड़ा सा अभी के लिए अवॉइड करें, या मतलब आज का दिन ही वैसे अवॉइड करें, वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। या प्राइसेस नीचे आए तो बाइंग की कोशिश कर सकते हैं, otherwise avoid Nifty. Zinc, zinc में कल पूरा दिन मार्केट ने एक तरीके से बेकार कर दिया, आ, कोई डायरेक्शन नहीं थी, प्राइसेस ना नीचे आए ना ऊपर गए। ऊपर में एक रेजिस्टेंस मार्केट ने काफ़ी स्ट्रांगली यहाँ पर एक्टिव किया हुआ है। ये जो रेजिस्टेंस हम बात कर रहे हैं ये कैंडल स्टिक पैटर्न की वजह से, जिसे हम दो सौ चौबीस रुपये पचास पैसे का मान सकते हैं। यहाँ पर मार्केट बार बार आकर एक रिवर्सल दिखाने की कोशिश कर रहा है, मतलब प्राइसेस यहाँ से नीचे आ रहे हैं, यहाँ से फिर नीचे आ रहे हैं, यहाँ से फिर नीचे आ रहे हैं, और मार्केट में ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल जो कैंडल स्टिक पैटर्न की वजह से है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ इस तरीके से रहता है कि कई ट्रेडर्स ऐसे होते हैं कि वो एक प्राइस पे देख के रखते हैं, वापस से मार्केट यहाँ पर आ गया, यहाँ से मार्केट रिटर्न टर्न ले रहा है, फिर यहाँ पर बेचो। अगर इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तो वो एग्जिट कर जाते हैं। बहुत ही एक सिंपल थ्योरी अपनी बना के चलते हैं वो। जिंक में एक, एक और चीज़ इंपॉर्टेंट रही कि मार्केट में एक प्राइस जो इंट्राडे सपोर्ट का काम कर रहा था वो था दो सौ बाईस रुपये पैंतीस पैसे। ये कल मार्केट ने बिल्कुल यहीं पर अपना लो प्राइस टच करके रखा और इसके नीचे मार्केट गया नहीं। अभी भी जो बाइंग लेवल है वो इसके नीचे है, वो है दो सौ इक्कीस रुपये पचास पैसे। देखिए मार्केट रेंज में ट्रेड कर रहा है, ना बाइंग निकलती है ना सेलिंग निकलती है। प्राइसेस कम से कम उस रेंज में आने की कोशिश करें तभी कुछ एक डिसीज़न लिया जा सकता है। मार्केट अगर रुका हुआ होगा तो उसमें कोई भी डिसीज़न लेना एक तरीके से आ, ये रहता है कि आप बिना कुछ सोचे समझे मार्केट में कोई ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि मार्केट में जल्दी से कोई ट्रेड ना लें जब तक कि कुछ मूवमेंट आती हुई नज़र ना आ रही, सामने दिख रही हो। दो सौ बाईस रुपये पैंतीस पैसे के बाद जहाँ पर सपोर्ट है वो रिवर्सल लेवल है दो सौ सोलह रुपये पचास पैसे का। पर मेरा ये मानना है कि आप जहाँ पर भी यहाँ पर बाइंग करेंगे उसका स्टॉप लॉस दो सौ सोलह पचास की जगह दो सौ उन्नीस पचास पे आप मेंटेन करके रखें, ये इतना काफ़ी रहेगा अभी के लिए। ऊपर में हमने जैसे डिस्कस किया दो सौ चौबीस रुपये पचास पैसे ये मार्केट में इंट्राडे रेजिस्टेंस का एक काम कर रहा है कैंडल स्टिक पैटर्न की वजह से, पर इसके बाद एक लेवल है वो थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दो सौ पच्चीस रुपये अस्सी पैसे, ठीक है। और ये ब्रेक होता है तो मार्केट जो है दो सौ उनतीस रुपये पचास पैसे को भी टेस्ट करने की कोशिश कर सकता है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो जिंक में इंपॉर्टेंट नज़र आ रहे हैं। और इसमें एक और चीज़ है कि जब तक मार्केट इस रेंज में है अननेसेसरीली किसी ट्रेड में एंट्री ना लें, ठीक है। कंसोलिडेटेड पैटर्न आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, मतलब आपकी trading के लिए। trading के लिए सिर्फ वो टाइम अच्छा होता है जब मार्केट कुछ मूवमेंट दिखा रहा होता है, वहाँ पर सेलिंग रेंज आ रही है, बाइंग रेंज आ रही है, स्टॉप लॉस हमारे लगे हुए हैं। अब ऐसे में पहले यही नहीं पता कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा, हो सकता है यहाँ से ऊपर ही जाता रहे, हो सकता है ब्रेक करके फिर नीचे ही आता रहे, कुछ भी नहीं पता। मार्केट एक बहुत छोटी रेंज को होल्ड किए हुए है। नेक्स्ट, सिल्वर सबसे इम्पोर्टेंट।
सिल्वर में आ, सबसे पहले तो ये चीज़ कि मार्केट में करेक्शन का फेज़ कंटिन्यू रहा। मार्केट ने एग्जैक्ट उसी प्राइस से टर्न लिया जो हम बाइंग रेंज देख रहे थे। हो सकता है कि कुछ ट्रेडर यहाँ यहाँ से यहाँ तक एग्जिट कर गए हों और किस तरीके से उनका अपना कुछ प्लान रहा हो वो पता नहीं है मुझे। पर अगर मार्केट सेकंड अटेम्प्ट में इस प्राइस को ब्रेक कर रहा था तो वो थोड़ा सा एक ये हो जाता है कि अगर किसी ने यहाँ पर बाइंग करी है तो वो अपना स्टॉप लॉस भी इस लो प्राइस का, मतलब हो सकता था ये लो प्राइस यहाँ तक होता तो यहाँ पर वो अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखे, ठीक है। पर हम इन चीज़ों को अभी इग्नोर करते हैं। एक स्टॉप लॉस जो हम तब भी डिस्कस कर रहे थे वो था ये था 23.22, यहाँ पर मार्केट का एक तरीके से स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ ये मान लिया जाएगा। अभी मार्केट जहाँ trading चल रही है वो एक कंसोलिडेटेड पैटर्न है जिसमें मुझे नहीं लगता कि इवनिंग सेशन से पहले मार्केट कोई अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है। इवनिंग सेशन कम से कम मार्केट लाने की कोशिश करेगा, उसके बाद ही कोई एक अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है अगर आई तो, ठीक है। जो लेवल्स अभी नज़र आ रहे हैं उसमें एक इंट्राडे का प्राइस है 23.20, ये नियरेस्ट लेवल है जो मार्केट में रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, जिसके ऊपर मार्केट की सस्टेनेबिलिटी थोड़ी सी ग्रोथ दिखाने की कोशिश कर सकती है। ये प्राइस उन ट्रेडर्स के लिए भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है जो शॉर्ट सेल करके बैठे हुए हैं, मतलब किसी ने यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग अगर की होगी तो यहाँ पर वो अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके चले। इसके बाद एक प्राइस है 23.49, यहाँ पर ये प्राइस मार्केट में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका ब्रेक करना काफ़ी अच्छी तेज़ी लाने की कोशिश कर सकता है। फिर भी ये रिवर्सल लेवल नहीं है, रिवर्सल लेवल इसके काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, वो रहेगा 24.07 पे। स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहा। देखिए मार्केट ने डिप लिया है, आ, यहाँ जहाँ पर मार्केट सस्टेन है। और एक और चीज़, कल भी आपने एक ही तरीके का पैटर्न देखा कि मार्केट में सिल्वर में जो करेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा रही है। गोल्ड ने एक तरीके से कुछ मूवमेंट ही नहीं दिखाई, मतलब प्राइसेस नीचे ही नहीं आए। और उसमें सबसे बड़ा रीज़न आप ये मान के चलिए कि कहीं ना कहीं ये मार्केट थोड़ा सा मान के चल रहा है मेरे हिसाब से कि यूएसडी आईएनआर जो है इसमें एक अच्छी तेज़ी आने वाली है। शायद गोल्ड तब ही नहीं गिरता जब मार्केट में कुछ ऐसी एक्सपेक्टेशन हो कि डॉलर जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, होने वाला है, ठीक है। फ़िलहाल के लिए हम सिल्वर की बात कर रहे हैं, तो जो लेवल्स हैं ये इंपॉर्टेंट है और इसमें 24.07 सबसे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा पोजिशनली आने वाले टाइम के लिए। मार्केट में एक और चीज़ है कि आप हर डिप पर, यहाँ पर जैसे लो प्राइस टच है 23.05 के आसपास एक और फ्रेश डिप लगता है, आप एंट्री लें बाइंग की इंट्राडे में, सिर्फ इसे इंट्राडे रखिए, ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो सिल्वर यूएसडी में इंपॉर्टेंट है। Next, natural gas.
नेचुरल गैस में अगर हम देखें तो मार्केट ने फाइनली उस प्राइस को ब्रेक करा जो हम इंपॉर्टेंट डिस्कस कर रहे थे, two two six point two zero. ये प्राइस यहाँ ब्रेक हुआ, मार्केट ने टॉप मोस्ट लेवल पे ले जाकर अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये रही कि बहुत टाइम बाद नेचुरल गैस में एक हमें तेज़ी देखने को मिली है और उस लेवल को भी नेचुरल गैस ने ब्रेक कर दिया जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल के तरीके से काम कर रहा था। प्राइसेस नेचुरल गैस के अभी जहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं, इसमें एक नियरेस्ट सपोर्ट लेवल जहाँ पर है वो है दो सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे यहाँ पर। इसके ऊपर अगर मार्केट है तो ये चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि मार्केट आज ही आज में वापस से एक और स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश कर सकता है और हो सकता है कि 230 के ऊपर भी मार्केट अपनी क्लोजिंग सेटल कर दे। और किसी वजह से अगर ये स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा मजबूत रही कि 235 को मार्केट ब्रेक करने की कोशिश करता है तो बहुत अच्छी तेज़ी आने वाले टाइम में देखी, देखने को मिल सकती है। शॉर्ट सेलिंग तो अब बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए, मार्केट ने बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स ब्रेक कर दिए हैं। फिर भी अभी जो लेवल्स नज़र आ रहे हैं सामने उनकी हम बात कर लेते हैं। एक नियरेस्ट सपोर्ट लेवल दो सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे हो गया, इसके ब्रेक करने के बाद एक प्राइस रहेगा दो सौ सोलह रुपये सत्तर पैसे, ये प्राइस यहाँ पर है। ये ब्रेक करने के बाद मार्केट में और ज़्यादा करेक्शन की हम उम्मीद कर सकते हैं। आप कोई भी अगर लेवल पे बाइंग करने की कोशिश कर रहे हैं तो सबसे पहली चीज़ दो सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे पे आपका एक स्टॉप लॉस होना चाहिए। इसके नीचे अगर मार्केट आता है आप यहाँ कहीं पर बाइंग कर सकते हैं, पर उसका फिर स्टॉप लॉस दो सौ सोलह रुपये सत्तर पैसे ज़रूर मेंटेन करके चलें। ये दो लेवल हैं जो मार्केट में सपोर्ट का काम कर रहे हैं। और अभी के लिए अब जो रिवर्सल लेवल है वो दो सौ चार रुपये पर है, काफ़ी ज़्यादा नीचे, ठीक है। तो मार्केट में देखते हैं, उम्मीद ये है कि 235 को मार्केट टेस्ट करने की कोशिश करेगा, आज नहीं तो कल तक, ठीक है। तो ऐसी एक्सपेक्टेशन है, शॉर्ट सेलिंग को अवॉइड करें। नेक्स्ट, गोल्ड। गोल्ड में मार्केट में कल बहुत ही स्लो trading रही, थका दिया पका दिया, मार्केट कहीं नहीं गया। आज फिर जब आ, हमने ये वाला सेशन देखा, ओपनिंग सेशन जो मार्केट का था, मार्केट ने एक डिप लेने की कोशिश करी और प्राइसेस अभी यहाँ पर होल्ड होते हुए नजर आ रहे हैं। mcx पर आपको ये असर नज़र ना आए शायद, ठीक है। प्राइसेस हो सकता है कि अभी एक और डिप लेने की कोशिश करें, पर फिर भी यहाँ पर 1925 डॉलर को मार्केट ब्रेक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हिम्मत दिखाएगा, तभी ब्रेक कर पाएगा, इतना इजी नहीं है। पर अगर इसमें 1925 ब्रेक होता है और मार्केट उसके नीचे सस्टेन करता है तो सिल्वर का आज ही आज में एक अच्छी रिकवरी दिखाने का जो चांस है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होता हुआ नज़र आएगा, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब एक अभी जो एक पॉसिबिलिटी बची हुई है मार्केट के पास के सिल्वर में एक रिकवरी, अच्छी रिकवरी आएगी, वो गोल्ड के बेस पर है, ठीक है। तो उसका ज़रूर आप ध्यान रखें, उसे आप ट्रैक करते चलें। फिलहाल जो फ्रेश लेवल नज़र आ रहे हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। अगर मार्केट में कोई डिप लगता है और उसके बाद 1938 का लेवल ब्रेक होता है तो मार्केट में ये इंट्राडे एक अच्छी स्ट्रेंथ के तरीके से इसे देखा जाएगा।
कि इंट्राडे में मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ आ रही है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मार्केट में डिप लगता है और उसके बाद अगर 1938 ब्रेक होता है तो मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ का ये इंडिकेशन रहेगा। इसके बाद जो प्राइस है वो 1947 है, इसमें कोई चेंज नहीं है। उसके ब्रेक करने के बाद मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ मिल जाएगी और गोल्ड के प्राइसेस जो बहुत अच्छे से ऊपर की तरफ मूव करते हुए नजर आ सकते हैं। और उसके बाद जो प्राइस है वो रिवर्सल लेवल है 1967 का। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो गोल्ड में इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं मार्केट में क्या रहेगा। इवनिंग सेशन से पहले मार्केट में मेजर मूवमेंट्स का आना है या मेजर ट्रेंड का बनना वो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, तो थोड़ा सा वेट करें। आगे देखते हैं कि मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।